हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra channel में हमारे सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और आपके साथ इस कार्यक्रम में बात करने जा रहा हूं आपके लव राशिफल के विषय में। और हम मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक सभी के राशियों के जातकों के विषय में बताएंगे कि इस माह नवंबर में आपके जो लव अफेयर्स हैं, जो आपकी मैरिड लाइफ है, जो रिलेशनशिप है आपकी, या फिर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स हैं, इन सब के बारे में आपसे चर्चा करेंगे। और लेकिन इन सब से पहले आपको ये भी बताना चाहेंगे कि इस महीने वो कौन कौन से ग्रह हैं जो अपना राशि परिवर्तन करेंगे, कब से करेंगे, उनकी ग्रहों की स्थिति क्या रहने वाली है माह नवंबर में, उससे भी आपको अवगत कराएंगे। क्यों? क्योंकि सारा प्रभाव जीवन में इन्हीं ग्रहों की ही ओर से हमको मिलता है और इन ग्रहों के ही कारण हमारे जीवन में बदलाव आते हैं। हमारा जो मानसिक स्थिति है वो भी इन्हीं ग्रहों के अनुसार हमारी बदलती रहती है। सब कुछ इन ग्रहों के आधार पर ही हमारे जीवन में चलता है। तो इसलिए ये भी जानना आवश्यक है कि वो कौन से ग्रह हैं जो इस नवंबर माह में अपना राशि परिवर्तन करेंगे। तो देखिए, इस महीने गुरु बृहस्पति अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। 3 ग्रहों के राशि परिवर्तन और होंगे इनके अतिरिक्त। बुध का राशि परिवर्तन भी 2 बार होगा। 2 नवंबर को तुला राशि में जाएंगे, वो बुध का प्रवेश होगा, और 20 नवंबर को फिर यही बुध ग्रह अपनी सम राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। 16 नवंबर को सूर्य जो है वो वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे और 20 नवंबर को गुरु बृहस्पति कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो ये रहेगी ग्रहों की स्थिति इस नवंबर के महीने में, जिसके कारण आपके जीवन में भी उनका पूरा पूरा प्रभाव देखने में आएगा। तो प्रिय साथियों, अब हम आरंभ करेंगे मेष राशि से, यानी कि मेष राशि के लिए जो नवंबर 2021 का महीना है, ये उनके लव अफेयर्स के लिए या उनकी रिलेशनशिप के लिए या मैरिड लाइफ के लिए कैसा रहने वाला है। तो देखिए, आपके जो रिलेशनशिप के बारे में भी पूरी स्थिति जानेंगे ग्रहों के आधार पर, और यदि आप सिंगल हैं तो किस प्रकार के हालात रहेंगे। अगर आप किसी के साथ प्रेम संबंधों में हैं या कैसी स्थिति आपके साथ रहने वाली है, अगर आप विवाहित हैं तो वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की क्या स्थिति रहने वाली है, इन सभी चीज़ों के विषय में आपके साथ विस्तार से बात करेंगे। साथियों, नवंबर का जो महीना है वो बेहद खास महीना हो गया है, क्योंकि ये महीना इसलिए थोड़ा स्पेशल बन जाता है क्योंकि इस महीने कुछ ग्रहों की जो, जैसा हमने गोचर में अभी आपको बताया कि स्थिति, गोचर की ग्रहों की स्थिति से अवगत भी करा चुके हैं कि उनके कारण भी ये कुछ महीना विशेष बन जाता है सभी जातकों के लिए, सभी राशियों के जातकों के लिए। तो सबसे पहले बात करेंगे उनकी जो पूर्ण रूप से सिंगल हैं और यानी कि जिनके दोस्त भी नहीं हैं। आपको यह भी बता दें कि आप इस प्रोग्राम को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अंत में हम तीन राशियों का नाम जरूर लेते हैं और वो तीन राशियां वो हैं कि जो आप, यानी कि आप मेष राशि वालों के साथ जो भी आपकी पार्टनरशिप है, जो भी रिलेशनशिप में आप हैं या लव अफेयर्स में हैं, तो यदि आपका पार्टनर भी उन तीनों राशियों में से एक है तो फिर अगर हमने कुछ नेगेटिव चीज़ें भी बताई हैं इस माह, उनको भी आप पॉजिटिव मान करके चलें। ये है स्थिति। तो इसलिए आप अंत तक देखिएगा, हम तीन राशियों के भी नाम लेंगे, कौन से वो तीन राशियों के जातक हैं, उनमें से कोई एक अगर है आपके साथ जुड़ा हुआ उस राशि का, तो आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव साइन है, आपके लिए शुभ है इस नवंबर माह में। तो <clears throat> और आपके लिए वो काफ़ी लकी भी रहने वाला है। अगर आप सिंगल हैं, सबसे पहले सिंगल में भी उनकी बात करेंगे कि जैसे जिनको जो किसी को पसंद ही नहीं करते हैं या उन्हें कोई पसंद नहीं करता है, तो अभी तक तो आपके लिए स्थितियां सही नहीं है। देखिए, अगर ग्रहों की स्थिति को देखते हैं तो, लेकिन इतना जरूर कहेंगे कि दोस्त बनाने के लिए, एक दोस्ती के लिए आपको यहाँ पर सबसे ज़्यादा, क्योंकि आपका जो यहाँ पर बर्ताव जो रहेगा वो 2 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक के बीच में थोड़ा शांत स्वभाव रहेगा, यानी कि आप इस मैटर को लेकर शांत रहेंगे। इसमें आप काफ़ी हद तक शांत, मतलब आप अकेले हैं, किसी के साथ इसकी कोई चर्चा नहीं करेंगे, तो आपको ऐसा एहसास होगा कि आपको लोगों को सुनना चाहिए और लोगों को सुनेंगे भी आप 20 तारीख के बाद, 20 नवंबर के बाद, क्योंकि 20 नवंबर के बाद जो परिस्थितियां वो थोड़ी बदलेंगी, उनमें बदलाव आएगा और हो सकता है कि आपसे दोस्ती करने के लिए भी लोग या कोई एक विशेष, कोई व्यक्ति विशेष जो आपका मित्र बनने वाला है, जो आपका पार्टनर, वो आपकी ओर दोस्ती का हाथ बढ़ाए और आपका दोस्त बनना चाहे या आपको अपना दोस्त बनाने में दिलचस्पी दिखाए। इसीलिए यहाँ पर जो ये स्थिति है ये लड़कियों के लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। और 20 नवंबर के बाद जैसा मैं कह रहा हूँ कि आपको कोई ऐसा व्यक्ति विशेष मिल सकता है आपकी फ्रेंडशिप को जो कबूल करे, आपकी बातों को सुने और आपको समझे और आपको जाने और ये महसूस कर सके कि भाई यही वो सही व्यक्ति है जिसके साथ हम दोस्ती आगे बढ़ा सकते हैं अपने, या हम आगे बढ़ सकते हैं अपनी रिलेशनशिप को लेकर के। अब हम बात करेंगे उनकी जो रिलेशनशिप में है जाना चाहते हैं, या किसी को पसंद करते हैं पहले से ही, या एक तरफा प्यार कर रहे हैं, यानी कि आप उनको प्यार करते हैं अपने किसी दोस्त को और उनकी तरफ से कोई इस तरीके का मैसेज आपके लिए नहीं है अभी तक उनके लिए, या दोस्ती है, या अगर किसी से आप ऐसी परिस्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी उनके लिए, एक खूबसूरत पल रहेगा आपके लिए। शुक्र का पूरा ध्यान इसी पर केंद्रित रहे इस माह, और वो व्यक्ति भी आपके लिए सपने संजोए बैठा हुआ है। ऐसा नहीं है कि वो उसकी तरफ से कोई मैसेज नहीं है तो कोई बात ही नहीं है, ऐसी बात नहीं है। आपको वो कल्पनात्मक रूप से प्यार करने वाला व्यक्ति है, उसकी भी कल्पनाओं में आप उतने ही बसे हुए हैं जितने कि आपकी कल्पनाओं में वो। कह सकते हैं कि यह महीना आपके लिए एक नई शुरुआत को आरंभ कर सकता है, एक नई शुरुआत हो सकती है आपके जीवन में इस तरीके के रिलेशनशिप से। और आप किसी के साथ में कोई अच्छा पार्टनर अगर आपको मिलने वाला है, आपको जो दोस्त है आपका अच्छा पार्टनर बनने वाला है, रिलेशनशिप की नई शुरुआत होने वाली है आपकी इस माह। कोई ऐसा व्यक्ति भी हो सकता है जो आपका दोस्त है पहले से ही और आप उसको पसंद करते हैं और मनी मन वो भी आपको पसंद करता है। और वो व्यक्ति बहुत, ये भी बता दें आपको, काफ़ी शौकीन मिजाज होगा, चीज़ों को एक तरीके से और संसाधनों का बहुत ज़्यादा उपयोग करने वाला और उनमें रुचि दिखाने वाला होगा। और वे अगर वे महिला हैं, अगर वे पुरुष हैं, या उनका जो भी है, उनका काफ़ी अच्छा हंसी मजाक का एक तरीके से व्यवहार होगा, रुचि होगी उनकी, और बहुत ही सपने संजोने वाले वो महिला या पुरुष जो भी हैं वो रहे होंगे। इस महा जो स्थिति ग्रहों की ओर से संकेत मिल रहा है। बात करते हैं जो नो कांटेक्ट में है, तो देखिए उन यानी कि पहले कोई पार्टनर था आपका, अब फिलहाल कोई नहीं है, किसी के साथ कोई कांटेक्ट नहीं है आपका, तो एकदम खुशियों के पल आपके लिए आने वाले हैं इस माह। आपका जो एक्स पार्टनर है आपकी लाइफ में वापस आ सकता है। और बुध का गोचर विशेष रूप से 20 नवंबर से यही दर्शाता है कि आपकी लाइफ में फिर से कांटेक्ट बन सकता है आपके एक्स पार्टनर के साथ, और फिर से आपकी बातचीत शुरू हो सकती है। लेकिन एक चीज़ का आपको रखना होगा ध्यान, रिलेशनशिप में, लव लाइफ में या नो कांटेक्ट में, ऐसे में कांटेक्ट में जब कोई आ जाता है, अपनी लव लाइफ की मतलब आरंभ करते हैं, तो बहुत सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए हमें, एकदम भावनाओं में भी नहीं बहना चाहिए। आप हमें यह भी सोच लेना चाहिए कि आखिर ये व्यक्ति जिसके साथ अब हमारा इतने लंबे समय से कोई संपर्क नहीं था और अब आया है तो क्या है, तो ये सब चीज़ें को भी थोड़ा सा डिटेल में जाना ज़रूरी बन जाता है। अब करेंगे बात लव लाइफ की। तो लव लाइफ में समस्या ये होगी कि राहु की दृष्टि बुध पर होगी, तो 20 नवंबर से 30 नवंबर के बीच में आपको काफ़ी अलर्ट रहना है अपने लव अफेयर्स को लेकर के। तो समस्या बन सकती है आपके संबंधों के बीच। और जैसा मैंने कहा, आपको काफ़ी सावधान रहना होगा। हो सकता है कि आप दोनों के बीच में कुछ गलतफहमियां पैदा हो जाएं और गलतफहमियां के साथ साथ आप एक दूसरे की बातों को समझ ना पाएँ, कहना कुछ चाहें और कुछ कह जाएं, या जो आप कहना चाह रहे हैं वो उसका सही मतलब ना लगा पाएँ आपके अनुसार। इसलिए आपको अपनी वाणी पर भी नियंत्रण रखना होगा और बहुत सोच समझ करके आपको बातें करनी होंगी अपने पार्टनर के साथ। ओवर रिएक्ट करने से भी बचें, ओवर ज़्यादा इस तरीके का दिखावा या कुछ इस तरीके की चीज़ें ना करें अपने पार्टनर के साथ, जो आपकी लव लाइफ में परेशानियां खड़ी कर दे। कोई निर्णय लेना चाहते हैं तो इसके लिए समय सही नहीं है, ये भी आपको बता चाहते हैं हम। उन लोगों के लिए जो किसी रिलेशनशिप को ख़त्म करना चाहते हैं, खास तौर पर आपके पंचमेश सूर्य बन जाते हैं। अब क्योंकि वो सूर्य जो सूर्यदेव हैं वो 16 नवंबर तक रहेंगे नीच राशि में, जो कि सप्तम भाव में आपके लिए विशेष रूप से जो लोग लव मैरिज करना चाहते हैं तथा लव मैरिज को लेकर के बातचीत करना चाहते हैं, उनके लिए समय अनुकूल बिल्कुल नहीं है। बहुत सावधान रहिएगा, कोई भी अपनी तरफ से बिल्कुल शांत रहिएगा, कोई शुरुआत ना करें, नहीं तो आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे आपके अनुसार। अगर आप कोई बातचीत करना आरंभ भी करेंगे तो बात किसी ना बात, कोई ना कोई बात को लेकर के बात बिगड़ सकती है। इस बात को लेकर के हम आपको करना चाहते हैं सावधान। और सूर्य जब राशि परिवर्तन कर जाएंगे तो हो सकता है कि आपके लव लाइफ में एक तरीके से जो पार्टनर हैं वो जो वादे आपके साथ किए हैं उन्होंने या कर रहे हैं उनसे मुंह करना शुरू कर दें, मतलब पीछे हट जाएं अपनी बातों से। हो सकता है कुछ ऐसी बातें जो उन्होंने छिपाई भी हुई हैं वो सब झूठी हों। अगर पता लगे कि भाई ये बातें भी हैं जो इन्होंने छुपाई थी, नहीं बताई थी, तो कुछ इस प्रकार की स्थिति बन सकती है। या अगर लव लाइफ को लेकर आप अभी सोचा ही नहीं है या फिर उससे संबंधित बातें ही नहीं करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि पंचमेश का सप्तम में होना इसी बात को दर्शाता है कि आप लोग मैरिज को लेकर के बहुत ज़्यादा बातचीत तो करेंगे तो आपकी लव लाइफ खराब हो सकती है या उसका कोई पॉजिटिव रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाला। और फैमिली में अगर बताना चाहेंगे तो भूल से भी ना बताएं, वहाँ और बात बिगड़ सकती है जिससे कि आपका मन दुखी होगा, या फिर आपका पार्टनर ही आपको मना कर दे ऐसा करने के लिए। तो कुछ भी पॉसिबल है, कुल मिलाकर के हालात अनुकूल नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक समस्या है, मंगल आपके लिए दर्शा रहे हैं और विशेषकर मैरिड लाइफ में। अब मैरिड लाइफ की ही बात कर रहे हैं आपसे कि सूर्य का सप्तम में होना समस्या पैदा करता ही है, मंगल का भी यहाँ पर होना समस्या अपने आप में उत्पन्न करना है। तो आपकी मैरिड लाइफ में समस्याएं पैदा नवंबर के महीने में होती दिखाई पड़ रही हैं, जैसे डिवोर्स आदि तक भी बात जा सकती है, झगड़े फसाद आपस में हो। अपनी वाणी पर बहुत संयम रखना है और सबसे ज़्यादा इस बात का ध्यान रखें कि आप अपने पार्टनर के साथ जितना अधिक वाद विवाद से बचेंगे उतना आपके लिए उचित रहेगा।
अगर उधर से कोई नेगेटिव चीज़ आ रही है, कुछ कटु वचन बोल रहे हैं आपके पार्टनर, लाइफ पार्टनर, तो ज़रूरी नहीं है कि आप भी रिएक्ट करें या ओवर रिएक्ट करें, ना, बिल्कुल नहीं। मामले को शांत करना है तो आप सबसे बेहतर उपाय है चुप रहना, शांत रहना। अब करेंगे बात एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की। तो देखें, अगर स्थितियां अच्छी बनती दिखाई दे रही हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को लेकर के, और आपके जो पार्टनर हैं उनका व्यवहार आपके साथ काफ़ी अच्छा होता दिखाई दे रहा है, और पार्टनर आपके साथ में आपकी जो केयर भी करना है उन्होंने करेंगे केयर, आपका ध्यान रखेंगे, साथ ही आपको प्रसन्न करने की भी बातें वो करेंगे और आपको हर तरीके से प्रसन्न रखने की कोशिश करेंगे, चाहे वो महिला है चाहे वो पुरुष है। 16 नवंबर के बाद थोड़ी बहुत आपस में कुछ इश्यूज़ को लेकर के बहस हो सकती है आपके बीच में। तो अगर आप मुलाकात भी करना चाहते हैं तो मुलाकात के लिए भी समय ठीक नहीं है, मैं तो यही कहूँगा। और यहाँ पर विशेष परिवर्तन जो गुरु का हो रहा है उसके बारे में भी आपको एक बात ये बता दें कि यहाँ पर अगर आप 20 नवंबर से 23 नवंबर तक अपने एक्स पार्टनर के वापस आने का इंतज़ार करते हैं तो वो आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है और आपको इसमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ अपने पार्टनर को पाने के लिए परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करें। ईश्वरीय शक्ति आपका बहुत अच्छा मार्गदर्शन भी करेगी, आपको अपने अंदर से इंट्यूशन से भी आवाज़ आएगी और कि भाई वापस लौटने में आपकी मदद भी करेंगे परमपिता परमेश्वर। और आपका एक कॉन्फिडेंस जो है वो भी होना चाहिए आपके पास, और ऊपर दैवीय जब कृपा होगी तो फिर तो सारी चीज़ें अपने आप ही स्वतः ही बनती हैं। तो लाभ अगर उठाना चाहते हैं तो इस समय का उठा सकते हैं, तो सच्चे मन से भगवान से प्रार्थना कर सकते हैं और उसका परिणाम आपको अच्छा ही प्राप्त होगा। अब वो जान लेते हैं कि कौन सी तीन राशियां हैं जिनमें से किसी भी एक राशि का पार्टनर अगर आपके कांटेक्ट में है, रिलेशनशिप में आप उसके साथ हैं, तो समझिएगा कि जितनी अगर हमने कोई नकारात्मक बात भी बताई है वो सब पॉजिटिव मान करके चलिएगा। मेष राशि का आपका पार्टनर आपके लिए लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। दूसरा वृषभ राशि का जो अगर आपका पार्टनर है वो भी आपके लिए बहुत लकी रहेगा। और तीसरा राशि सिंह है, उस राशि का पार्टनर भी आपके लिए बहुत ही उत्तम रहेगा। तो ये था आप मेष राशियों के जो जातक हैं उनका लव राशिफल महान नवंबर 2021 का। मेरे प्रिय साथियों, आपको ये राशिफल अगर पसंद आया है तो इसको ज़रूर लाइक करें, Subscribe करना भी ना भूलें चैनल को, और इसको अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। बेल आइकन को भी अवश्य दबाएं ताकि आने वाले दिनों में जो भी हमारे और नए वीडियोज़ हैं वो भी आप तक आसानी से पहुंच सकें और उन सभी का लाभ आप समय अनुसार प्राप्त कर सकें। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।